एवरीवन, Annpurna Creation में आप सभी का स्वागत है। तो आज आप ये देख रहे हैं आलू के पराठे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाने में बहुत इजी है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो ये लिया हमने गेहूँ का आटा, उसमें मिला लिया है नमक और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे ऑयल ताकि हमारे का पराठे क्रिस्पी बने। और यहाँ पर लेना है गुनगुना पानी। ठंडे पानी से हमें आटा को नहीं गूँथना है, गुनगुने पानी से गूँथना है, जिससे आटे का टेक्सचर बहुत अच्छा रहेगा। इवनली आप आटा को रेस्ट नहीं दे सकते हो 10 से 15 मिनट और आपको तुरंत क्विक बनाना है तो आप इस तरीके से गूँथे मीन्स गुनगुने पानी से आटे को गूँथेंगे तो आपका पराठा तुरंत में भी अच्छा टेस्ट देगा। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि आप अगर आपको तुरंत बनाना है तो आप गुनगुने पानी से मार लीजिएगा। देन हमें ये मैंने पीसा है, ये है धनिया धनिया तो उसको हमें क्या करना है देख लेते हैं। तो धनिया को हमें सबसे पहले हींग, धन, जीरा, धनिया जो भी आप मसाला ऐड करेंगे वो पीसेंगे और हम इसमें दरदरा मिलाएँगे तो टेस्ट जो होता है उसका बहुत अच्छा आता है, क्योंकि पराठा आलू का सर्दियों की शान होता है। तो उसके लिए हमें थोड़ी सी मेहनत कर लेते हैं। इसके बाद इसको हम पीसेंगे दरदरा सा। इसमें एक इंच दालचीनी का टुकड़ा भी डाल लीजिएगा जो कि टेस्ट में अच्छा देगा और इसके भुन जाएगा। भुनने के बाद इसको हमने पीस लिया। अब ये लिए हैं बॉयल आलू, इसके बिना तो कुछ नहीं होगा। आलू का पराठा है तो बेसिक इंग्रेडिएंट हमारा आलू ही है, तो आलू को लेना है। अब हमें आलू को करना है सौते। तो एक पैन में डालना है ऑयल। ऑयल डालने के बाद इसमें डालना है जीरा, हींग। इसको अच्छे से तड़का आ जाए। जब जीरा चटक जाएगा तो इसमें हमने अपना मसाला डाला है जो कि भूना था, यानी जो सारे मसाले थे वो भूना था। अब हम इसमें यहाँ डाल देंगे आलू और इसको हमें कलहारना है। तो आलू को सौते करने के लिए रखेंगे तो इससे आपका टेस्ट पराठे का बहुत अच्छा आएगा। जैसे भरता बनाते हैं उस हिसाब से आप इसको कलहा लीजिए। थोड़ा सा पाँच मिनट का काम बढ़ जाएगा, लेकिन टेस्ट तीन गुना बेटर आएगा। तो इसमें सारे मसाले, अमचूर पाउडर डाल लेंगे, जीरा पाउडर डाल लेंगे, काली मिर्च डाल लेंगे। ये मेरे घर पे मेरी मम्मी बहुत बनाती थी, टिफ़िन में मुझे ऐसे ही पराठे देती थी, तो मैंने सोचा आप लोग के साथ भी शेयर करूँ। तो इसके बाद डाल दिया है इसमें धनिया। तो आटा भी हमारा दस से पंद्रह मिनट हो चुका है और इसमें हमें एक लोई लेनी है और इसमें अच्छे से भर लेना है। अब देखिए पराठा थोड़ा मोटा ही होता है क्योंकि आलू ज़्यादा भरा जाता है तो पराठा मोटा ही होगा। तो टेस्ट उसमें बहुत अच्छा आएगा। मोटे पराठे की बात ही अलग है। और इसको हम सेकेंगे देसी घी में तो उसका टेस्ट और भी फ्लेवरफुल आएगा। अगर आप ये ठंडा भी खाएँगे तो भी पराठे का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप इसे लंच में दीजिए, नाश्ते में खाइए, डिनर में खाइए और टिफ़िन में भी इवनली खाइए, बच्चों के टिफ़िन में भी दीजिए तो भी बहुत टेस्ट आएगा। अगर आप इसमें चीज़ नहीं डालना चाहते तो आप इसमें चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं, अगर डाल लेते हैं बच्चों के लिए तो बेटर है, नहीं डालेंगे तो भी इसमें कमी खिलेगी नहीं। और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसको बढ़िया पलट कर इसको हल्का हल्का सेकना है और इसको सेकने पे इसको आराम आराम से सेकना है, हौले हौले से सेकना है ताकि क्रिस्पी हो, जल, क्रिस्पी होना चाहिए, जलना नहीं होना चाहिए, कड़क। तो देखिए इसमें कितना अच्छे से सिक रहा है, तब तक एक पराठा और बेल लेते हैं। भरना है और देखिए कितना कुरकुरा क्रिस्पी क्रिस्पी सिक रहा है। और इसको आप चाय के साथ खाइए, बड़ा मज़ा आता है। आपको उसमें सब्ज़ी की ज़रूरत ही नहीं रहेगी, इतना अच्छा पराठा बनता है ये। तो देखिए कितना टेस्टी पराठा सिका हुआ है, बहुत टेस्ट है इसमें। और इसमें दूसरे पराठे में भी हम देसी घी डालेंगे और इसके बाद सेकेंगे। आप बटर से भी सेक सकते हो या आप ऑयल से भी सेक लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि आपको इसी से सेकेंगे तो आपका पराठा अच्छा बनेगा। ऐसा कुछ तो इसको पलट देना अच्छे से और ये सिकता रहेगा। धीमी गैस पे सेकना, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं सेकना है। तो आपको पता है जब मेरी मम्मी ये मुझे टिफ़िन बना के देती थी तो मेरी एक फ्रेंड थी, वो मुझसे अप, मुझे अपना टिफ़िन दे देती थी और मेरा टिफ़िन ले लेती थी। जब भी आलू का पराठा मैं ले जाती थी तो वो यही करती थी, पूछती थी क्या लेकर आई हो, अरे वही लेकर आया करो, और मुझे अपना टिफ़िन दे देती थी। खैर यादें होती हैं। तो ये आज उसी तरीके का पराठा बनाया है। आप लोग भी एक बार गाइस ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो भी बताइएगा और ना अच्छा लगा हो तो भी बता दीजिएगा, बट बनाइएगा ज़रूर इस तरीके से एक बार। तो इसी तरीके से सारों पराठों को हम सेक लेंगे। अभी यहाँ पे हम पलटेंगे थोड़ा स्टाइल से, नहीं पलटेंगे, पलट दिया, ये देखिए, फिर पलटा, फिर लगाते हैं। तो बहुत ही सुंदर, बहुत ही नायाब पराठा बना है। तो देखिए फूल भी रहा है। जब चीज़ अच्छी बनती तो दिल को बड़ी तसल्ली होती है।
तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जो भी चैनल को नए हों, चैनल में नए आए हैं, वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो पुराने हैं, जिन्होंने चैनल पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो वो लाइक और कमेंट करना मत भूलिए। चैनल वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए।